नमस्कार दोस्तो ग्यान खजाना इस YouTube चैनल पर आपका स्वागत है खाना चाबाने के लिए दातों की सबसे महतोपुर्ण भूमिका होती है पर क्या आपने कभी सोचा है दातों का रंग सपित क्यों हता है तो चलिए जान लेते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें घंटी दबाए और आल पर क्लिक करें हमारे दात अलग-अलग स्तर के बने होते हैं इसमें से सबसे बाहरी परत को एनेमल कहा जाता है और यह परत कैल्सियम की बनी होती है जैसे कि आपको पता यह होगा कैल्सियम का रंग सपित होता है इसी कैल्सियम के कारण दात के बाहर का स्तर सपित होता है हमारे दात में इस एनेमल स्तर के अंदर और एक परत होती है जिसे डेंटिन कहा जाता है और इस डेंटिन का रंग पीला होता है इसी प्रकार दाद के बाहर की और जो एनेमल की पुरत होती है इसके कारण हमारे दाद सपेद होते है दोस्तो समय के साथ अगर बाहर का लेर पतला हो जाता है तो अंदर का पीले रंग का स्तर दिखने के कारण हमारे दाद पीले दिखने लगते हैं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में